बिहारी फर्स्ट बिहार फर्स्ट का जो रैली था, कहीं ना कहीं उसके लिए चिराग पासवान और पार्टी के जो तमाम वर्कर थे वो अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर रहे थे और रैली के लिए दिन रात एक किए हुए थे, लगातार दौरा हो रहा था। लेकिन कोरोना वायरस की वजह से इस रैली को फिलहाल पोस्टपोन कर दिया गया है। हमारे साथ बात करने के लिए पूर्व विधायक हैं, कद्दावर नेता हैं sunil pandey जी, हम बात करेंगे। sunil pandey जी, रैली रद्द होने से क्या कुछ असर पड़ेगा या भीड़ पे भीड़ पर असर पड़ेगा या जब भी होगा दुगना भीड़ देखेगा, क्या कहेंगे?
देखिए, रैली रद्द नहीं हुआ है, स्थगित किया गया है। कोरोना वायरस के चलते जो पूरे विश्व में जो परेशानियां उत्पन्न हुई है और तमाम संस्थान बंद किए गए हैं, बच्चों के स्कूल ये सब जो बंद किए गए भीड़ भाड़ से बचने के चलते जो है, तो इसलिए पार्टी ने निर्णय लिया कि इसको अभी हम लोग स्थगित कर देंगे। जो हम लोगों की यात्रा थी हर एक ज़िला में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जा रहे थे, हम लोग भी कार्यक्रम कर रहे थे, प्रदेश अध्यक्ष जा रहे थे और 14 अप्रैल को रैली थी, तो उसको अभी हम लोगों ने स्थगित किया है, पार्टी ने स्थगित किया है। वर्करों में, हमारे कार्यकर्ताओं में थोड़ी मायूसी ज़रूर हुई है कि हमारे ज़िले में कार्यक्रम तैयारी हो चुकी थी, नहीं हुई है, लेकिन जैसे ही कार्यक्रम का शुरुआत होगा तो दुगना जोश खरोश के साथ हमारे वर्कर जो है लगेंगे और फिर हम लोग रैली यहाँ करेंगे और बहुत बढ़िया रैली करेंगे। इस बार पूरे बिहार में जिस ढंग से बिहारी फर्स्ट बिहार फर्स्ट करना है, हर एक लोग आएंगे, हर एक युवा किसान, हर लोगों का इसमें सहयोग होगा और बहुत अच्छी रैली होगी, बहुत भीड़ होगी।
आ, लेकिन आ, कहीं ना कहीं जो है आ, वर्करों में आपने कहा जो मायूसी है, लेकिन रैली का जो है डेट एक आपके अनुसार पूछें, क्योंकि कहा यह भी जाता है जो रूमर कहें या फिर कहीं ना कहीं जो निकल के खबरें आई, जो गर्मी जब बढ़ेगी तो इस तरह के वायरस में जो है कमी आएगी, लेकिन पुख्ता कोई ये नहीं है, लेकिन रूमर टाइप की चीज़ें सुनने को मिलती है। तो कब रैली कब होने वाली, अप्रैल में या मिड मई में या जून में, कब? जून से पहले हो जाएगी?
निश्चित तौर पे जैसे ही कोरोना वायरस का ये जो मामला अभी चला है, मामला शांत जैसे ही पड़ जाएगा, डब्ल्यू एच ओ ने महामारी घोषित इसको किया है, तो जैसे ही ये सिग्नल मिल जाएगा कि कोरो-, कोरोना वायरस जो है हमारे हिंदुस्तान में, हमारे बिहार में अब उसका कोई असर नहीं है, तो निस-, तो हम लोग एक जो है तिथि तय करेंगे और उसमें हम लोग रैली करेंगे। हम लोग के रैली की तमाम तैयारियां पूरी हो चुकी है, उसमें कहीं कोई सोचने की ज़रूरत नहीं है। गाड़ी वगैरह जितने भी हैं आने के लिए साधन, हमारे वर्कर सब कुछ ठीक ठाक करके बैठे हुए हैं। बस जिस दिन तिथि की घोषणा होगी हम लोग रैली करेंगे।
बिहार सरकार की तरफ से जो सिनेमा घरों को, पार्क को, जू को, स्कूल को बंद कर दिया गया, इस फैसले को sunil pandey जी किस रूप में देखते हैं?
जी, मैं इनका स्वागत करता हूँ, सरकार के निर्णय का मैं स्वागत करता हूँ कि हम लोग बचें, सावधानी बरतें, तो निश्चित तौर पे अन्य प्रदेशों से हम आगे हैं। इस मामले में अन्य प्रदेश से बिहार आगे है कि हमने सबसे पहले हमारी सरकार ने यह निर्णय लिया और हर एक दल के लोगों ने निर्णय लिया है। हर हर एक दल के लोग अपने अपने कार्यक्रम को लोगों ने रद्द किया है या स्थगित किया है। तो मैं सबका स्वागत करता हूँ इसमें।
आप भी बहुत पुराने लोग हैं, बहुत पुराने समय से पार्टी में जुड़े हुए हैं, बिहार की राजनीति में सक्रिय हैं। एक पॉलिटिकल सवाल लेते हैं, लोजपा कितनी सीटों पे, अगर पूछा जाए सुनील पांडे जी से, लोजपा कितनी सीटों पे चुनाव लड़ने जा रही है, तो पांडे जी, सुनील पांडे जी क्या कहेंगे?
मैं, आ, मैं तो निश्चित तौर पे कहूँगा कि अभी आ, उसका समय नहीं है, अभी चुनाव में काफ़ी समय है, अभी सारी पार्टियां अपनी अपनी तैयारी कर रही है। एनडीए का बैठक होगा, एनडीए मिल करके उसको तय करेगी कि कितने कितने सीटों पर लड़ना है और निश्चित तौर पे सम्मानजनक सीटों के साथ लोजपा इस बार चुनाव लड़ेगी, सम्मानजनक सीट मिलेगी, मुझे पूरा भरोसा है।
एनडीए पूरी तरह इंटैक्ट है,
इंटैक्ट, उसमें कोई इफ बट नहीं है, उसमें कहीं से संशय नहीं है। एनडीए एकजुट अभी भी है, कल भी रहेगा। 2020 का चुनाव माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा। लोक जनशक्ति पार्टी, जनता दल यू और भाजपा तीनों मिलकर चुनाव लड़ेगी। धन्यवाद।
ये हमारे साथ सुनील पांडे जी थे। बाकी देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे एचडी न्यूज। सहयोगी राजेश कुमार के साथ अनुसुझा, एचडी न्यूज़, पटना।